You are welcome to Mining Knowledge YouTube channel. आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं Drilling, blasting एंड एक्सप्लोसिव का बारे में। तीन लेक्चर क्लास में इसको हम लोग कवर करेंगे। आज का टॉपिक है Drilling. लेक्चर वन में क्या डिस्कस करेंगे? Drilling. चलिए शुरू करते हैं। Drilling operations. Drilling operations mostly operations, uh, most blasting operations in mines involve charging explosive into holes which is being drilled in rock और uh, mineral strata. यानी कि कोई मिनरल strata में एक्सप्लो blasting करने के लिए उसमें जो एक्सप्लोसिव डाला जाता है और दिया जाता है वो ड्रिल होल करने के बाद ही दिया जाता है। तो कोई भी रॉक blasting करने के लिए और मिनरल blasting करने के लिए Drilling का ज़रूरी है। तो जो ड्रिल होल करता है, ड्रिल होल का जो ऊपर ऊपर वाला पार्ट है इसको कॉलर कहा जाता है और बॉटम जो पार्ट है इसको टो कहा जाता है। ऊपर वाला पार्ट कॉलर, बॉटम वाला पार्ट को कहा जाता है टो। Drilling कहीं कहीं कुछ कुछ माइंस में कुछ कुछ सेक्टर सेक्टर में अभी तक hand held drilling apparatus use किया जाता है और यूजिंग मैनुअली Drilling किया जाता है हैमर और चीजल से, जो कि बहुत लेबरस जॉब है और बहुत स्लो प्रोसेस है। हार्ड रॉक और हार्ड बेड कंडीशन के लिए, हार्ड रॉक के लिए ये यूजफुल नहीं होता है। सॉफ्ट रॉक के लिए कभी-कभी चल जाता है और ये Drilling प्रोसेस सक्सेसफुल हो जाता है, लेकिन हार्ड रॉक और हार्ड फॉर्मेशन के लिए ये उतना यूजफुल नहीं होता है, उतना बेनिफिट नहीं देता है। हैंड हेल्ड जो Drilling किया जाता है वो हार्डली चार मीटर तक हो सकता है, चार सौ एम एम लेंथ तक हो सकता है। उससे ज़्यादा करने के लिए बहुत लेबरस जॉब है और उससे ज़्यादा बेनिफिट, प्रॉफिटेबल और इकोनॉमिकल नहीं हो पाता है मैनुअल Drilling और hand held drilling. Most drilling operations is now carried out by mechanical rock drills which are rotary percussive type. Rotary percussive type अभी जो डिफरेंट मशीन्स आ चुका है, Drilling मशीन्स, इधर इलेक्ट्रिकल ऑपरेटेड, हाइड्रोलिक ऑपरेटेड, ये सब mechanical drill machines rotary percussion type का है और बहुत इकोनॉमिकल है और बहुत डेप्थ तक और डिफरेंट डायमीटर, वेरियस डायमीटर तक हम लोग ड्रिल कर सकते हैं। चलिए देख लेते हैं डिफरेंट Drilling मशीन्स जो यूज होता है डिफरेंट सेक्टर यानी माइनिंग Drilling पर्पस के लिए यूज होता है, उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। जैक हैमर Drilling ये बहुत यूजफुल एक हैंड हेल्ड Drilling अपरेटस है और इसके हैंडल करने के लिए मिनिमम दो आदमी का ज़रूरत पड़ता है। ये मशीन क्या होता है, एक एयर लेग माउंटेड होता है जो इसको मशीन्स को होल्डिंग करने होल्डिंग करने के लिए और पकड़ के रखता है। और ये Drilling करने के लिए इसको इस, इसके अंदर वाटर फीडिंग किया जाता है जो कि ड्रिल बिट को कूलिंग करने के लिए और जो कटिंग मटेरियल्स है कटिंग मटेरियल्स और डस्ट सप्रेशन के लिए कटिंग मटेरियल्स को रिटर्न करना और डस्ट को सप्रेस करना, ये वाटर इंजेक्शन का मेन कारण है, मेन रीज़न है। तो जैक हैमर Drilling मशीन से हम लोग क्या कर सकते हैं, अप टू थ्री मीटर तक ड्रिल होल कर सकते हैं, थ्री मीटर लेंथ तक ड्रिल होल कर सकते हैं जैक हैमर Drilling मशीन से। चलिए अब देख लेते हैं कोल्ड ड्रिल। कोल्ड ड्रिल्स एक electric operated machine electric operated drill machine से है जो जैक हैमर्स का in the place of jack hammers jack hammers का जगह में कभी कभी यूज किया जाता है। आ, ये सॉफ्ट रॉक फॉर्मेशन के लिए बहुत यूजफुल है कोल्ड ड्रिल। ये इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड है और rotary machines rotary machine rotary type का इसका Drilling मैकेनिज्म यूज किया जाता है। आ, इसका अंदर एक स्पाइरल स्टील Drilling रॉड होता है जो ड्राई operations के लिए बहुत यूजफुल है और ड्राई ड्राई Drilling किया जाता है कोल्ड ड्रिल का कोल्ड ड्रिल का हेल्प से। ड्रिफ्टर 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 एक सिमिलर Drilling मशीन से है जैक हैमर्स टाइप का ही, जो कि mounted on bars are use extension rod about one metre length. एक मीटर लेंथ का एक्सटेंशन रॉड यूज करके इसमें थ्रेडेड पोर्शन रहता है और थ्रेडेड पोर्शन से वन बाय वन ऐड करके इसमें Drilling किया जाता है। बीट और Drilling रॉड का टॉप स्ट्रिंग में ड्रिल रॉड का जो टॉप स्ट्रिंग फ्रंट स्ट्रिंग रहता है उसमें ड्रिल बिट इंस्टॉल किया जाता है और 30 मीटर तक 30 मीटर लेंथ तक इसमें हम लोग ड्रिल कर सकता है। कहीं एक्सकेवेशन करना है या डेवलपिंग करना है स्टॉपिंग का, तो वो सब केसेस में हम लोग ड्रिफ्टर यूज़ कर सकते हैं। हाउएवर ऑफन जब ज़्यादा तीस ट्वेंटी मीटर से ज़्यादा डेप्थ हो जाता है, ड्रिल का लेंथ हो जाता है ट्वेंटी मीटर से ज़्यादा, तब डायरेक्शन कुछ डिविएट हो जाता है। इनिशियल Drilling डायरेक्शन जो हम लोग करते हैं उससे कुछ डेविएशन हो जाता है। मान लीजिए किसी एक डायरेक्शन में Drilling शुरू किया तो ट्वेंटी मीटर से ज़्यादा लगभग अगर कोई क्रॉस कर जाता है लेंथ तो देखा जाता है फाइनली थोड़ा सा वो डेविएट कर जाता है इनिशियल डायरेक्शन से। ये एक ड्रॉबैक है ड्रिफ्टर Drilling मशीन्स का। जो हम लोग jack hammer drill machines, cold drills और ड्रिफ्टर ड्रिल्स जो डिस्कस की है उसको लगभग 20 मीटर से 42 20 एम एम से 42 एम एम डायमीटर तक हम लोग ड्रिल होल कर सकते हैं। एज पर रिक्वायरमेंट, जहाँ जैसे हम लोग ज़रूरत है उस हिसाब से हम लोग ड्रिल डायमीटर और ड्रिल मशीन्स यूज करते हैं। अब चलिए देखते हैं mobile hydraulic machines. Mobile hydraulic machines are electric electrically operate electrically supply और हाइड्रोलिक ऑपरेटेड रिग रहता है इसमें और डेवलपमेंट और स्टॉपिंग दोनों, डेवलपमेंट डिप्लरिंग दोनों के केसेस में ड्रिल ड्रिल करने के लिए, Drilling operations करने के लिए मोबाइल हाइड्रोलिक ड्रिल मशीन हम लोग यूज करते हैं। Tunneling rounds are typically 6 to 4 meter long while stopping holes may be drilled to 40 meters with hole diameter varying up about 80 mm. Tunneling करते टाइम जो होल होल करते हैं हम लोग अप टू 40 मीटर्स तक डेप्थ तक कर सकता है और होल डायमीटर वेरी करता है 80 एम एम तक वेरी कर सकता है। Machines may be single, twin or multi-boomed, uh, multi-boomed, referring to the number of rock drills and are set self-propelled either by diesel or electrically operated. इसमें जो मशीन है इसमें आइदर सिंगल रिग हो सकता है, डबल रिग और मल्टी रिग हो सकता है, जो कि एक साथ दो तीन, एक या दो या तीन और उससे ज़्यादा मल्टी होल कर सकता है। एज पर रिक्वायरमेंट जहाँ पे बहुत ज़्यादा ड्रिल होल्स का रिक्वायरमेंट है वहाँ multi boom hydraulic machine, mobile hydraulic drilling machine हम लोग यूज करते हैं। जहाँ पे सिंगल या डबल का रिग का ज़रूरत है वहाँ पे उस टाइप का मशीन यूज करते हैं। These machines are extremely efficient, capable of drilling many holes in a shift. Production and productivity increase करने के लिए एक इम्पोर्टेंट फैक्टर है कि नंबर ऑफ होल्स इंक्रीज करना, यानी कि नंबर ऑफ प्रोडक्शन हमको बढ़ाना है ज़्यादा blasting रेट इंक्रीज करके, तो उसमें नंबर ऑफ होल्स हमको बढ़ाना है। इसीलिए ये सब मैकेनिकल Drilling मशीन्स बहुत यूजफुल है, क्योंकि एक शिफ्ट में बहुत ज़्यादा ड्रिल होल ड्रिल कर सकता है और प्रोडक्शन प्रोडक्टिविटी दोनों बढ़ता है। एग्जाम्पल क्या है, यूडीएम यूनिवर्सल ड्रिल मशीन और जम्बो ड्रिल, ये दोनों हो गया hydraulic mobile hydraulic drilling machines का एग्जाम्पल जो डिफरेंट mines में यूज होता है। अब चलिए Drilling टाइप्स, जो Drilling मशीन हम लोग यूज करता है किस किस टाइप का Drilling उसमें यूज होता है, क्या क्या मैकेनिज्म उसमें यूज होते हैं, चलिए देख लेते हैं। बेस्ड ऑन operations, operations का बेस्ड पर करके Drilling कितना टाइप का होता है, well drilling, blast hole drilling, exploratory drilling. Well drilling यानी कहीं कि कोई शाफ्ट सिंकिंग करना है तो उसके लिए जो Drilling यूज करता है, या आ, उस टाइप का कहीं लार्ज डायमीटर एक्सकवेशन हमको करना है तो वेल Drilling इसको कहा जाता है। उसके लिए आ, आ, अलग टाइप का Drilling मैकेनिज्म, Drilling अरेंजमेंट्स करना पड़ता है। ब्लास्ट होल Drilling कहीं प्रोडक्शन ऑपरेशन के लिए अंडरग्राउंड mines में जो हम लोग Drilling करते हैं उसके लिए अरेंजमेंट अलग होता है। सरफेस mines के लिए जो प्रोडक्शन Drilling हम लोग करते हैं, ब्लास्ट होल ड्रिल करते हैं, उसके लिए मैकेनिज्म और इंस्ट्रूमेंट यानी मशीनरी जो यूज करते हैं हम लोग ड्रिल मशीन, वो उसका सेटअप अलग होता है। एक्सप्लोरेटरी Drilling कई मिनरल्स एक्सप्लोरेशन के लिए जो हम लोग Drilling करते हैं उसके लिए हमको जो कोर का ज़रूरत है, कोर कोर वहाँ से एक्सप्लोरेटरी Drilling का Drilling से जो कोर निकलता है तो कोर निकलने के लिए उसका सेटअप, उसका अरेंजमेंट, उसका मशीनरी यूज अलग होता है।
अब देखिए techniques, based on techniques drilling types कितना प्रकार का होता है, कितना टाइप का होता है। Percussion drilling, rotary percussion drilling और रोटरी Drilling. चलिए इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। परकशन Drilling, परकशन Drilling क्या, क्या होता है? In percussion drilling blows are applied successively to a tool attached to the rods or a cable, and the tool is rotated so that new portion of the face is attacked at each blow. यानी परकशन Drilling में क्या करता है, इसमें एक सक्सेसिवली कोई टूल, टूल द्वारा सक्सेसिवली कोई एक बेड पे, रॉक बेड या जिसका ऊपर जिसमें Drilling करना है उसमें सक्सेसिवली हिट किया जाता है और हीट एनर्जी जो हीट देता है उसी का वजह से वो मिनरल्स और बेड्स में Drilling का जो Drilling मटेरियल्स है वो मटेरियल्स कट जाता है, यानी Drilling operations मेरा कंप्लीट होता है step by step. Shallow boreholes के लिए परकशन Drilling बहुत यूजफुल है और रॉक फॉर्मेशन अगर स्लाइटली सॉफ्ट हो या हार्ड रॉक के लिए ज़्यादातर उतना बेनिफिशियल नहीं हो पाता है। Shallow boreholes in hard rock formation are sometimes drilled by percussion method. तो कम डेप्थ का जो Drilling operations होता है वो ज़्यादातर परकशन Drilling में यूज किया जाता है। Whereby heavy bit is separately uh, raised and dropped to chip away pieces of rocks. Cutting का जो मटेरियल्स है वो बीट का अंदर से हो या उसका अलग ऐसा अरेंजमेंट रहता है, उस वहाँ से क्या होता है कि चिप मटेरियल्स और कटिंग मटेरियल्स निकल जाता है। परकशन Drilling का एग्जांपल है jack hammer, churn cable drilling. Percussion drilling का दो टाइप का, टॉप हैमर Drilling यानी होल, इसमें टॉप हैमर Drilling में क्या होता है, whole whole drill string of hammering, total drill string hammering hammering energy hammering effect देता है और ये क्या होता है, शैलो होल के लिए यूजफुल होता है। और एक है बॉटम हैमर Drilling और डाउन द होल Drilling. ये लार्जर डायमीटर के लिए नियरली 150 एम एम डायमीटर से ज़्यादा और ज़्यादा डेप्थ के लिए इसका यूजफुल होता है बॉटम हैमर Drilling operations. ये लेस नॉइजी होता है, कम नॉइज प्रोड्यूस करता है और इसका जो Drilling रॉड लाइफ है वो ज़्यादा होता है टॉप हैमर Drilling ऑपरेशन से। चलिए देख लेते हैं rotary percussion drilling. Rotary percussion drilling, इसमें रोटरी मैकेनिज्म, रोटरी और परकशन दोनों का कॉम्बिनेशन रहता है और हार्ड रॉक फॉर्मेशन के लिए बहुत यूजफुल होता है। जैसे ग्रेनाइट के लिए only the way the drill hole is pulverize the rock. Using rapid action pneumatic hammer, often known as down the hole drilling, compressed air is needed to drive this tool. Compressed air का हेल्प से rotary percussion drill mechanism operate होता है The air also flushes the cutting and dust from the borehole. Cutting के बाद जो कटिंग मटेरियल्स आता है वो कभी एयर एयर थ्रू और air air flushes air flushing through निकल जाता है और dust from the borehole borehole से in the form of dust वो uh, निकलता है। Rotation of ten to thirty R P M ensures the borehole is straight and circular in cross section. इसका रोटरी परकशन का जो Drilling operations है वो ten to thirty R P M का बीच में होता है। अब चलिए देख लेते हैं rotary drilling. Rotary drilling अब रोटरी Drilling और rotary mechanism drilling machines. A drill rod and bit are rotated to cut the rock. Rotary mechanism rotation rotational energy use करके कोई भी रॉक और मिनरल बेड फॉर्मेशन के uh, अंदर जो Drilling होता है वो है रोटरी Drilling मैकेनिज्म और रोटरी Drilling मशीन्स। जैसे eight air water drilling mud is pumped down the drill pipe to flushes out the debris. Cutting के बाद जो मटेरियल और डेब्रिजेज वेस्ट मटेरियल जो कटिंग मटेरियल रहता है वो इधर एयर वाटर और मड का जो पंपिंग हम लोग करते हैं, इंजेक्ट करते हैं, उसी का द्वारा वो रिटर्न आ जाता है, डेब्रिजेज निकल जाता है। The velocity of the flush in the borehole annuals must be sufficient to lift to lift the uh, cuttings from the cutting place. Execute का एग्जांपल है ऑगर ड्रिल और डायमंड ड्रिल। तो रोटरी ड्रिल का जो फ्लशिंग मटेरियल्स हम लोग यूज करते हैं कि उसका मिनिमम एक वेलोसिटी रहना चाहिए जो कटिंग मटेरियल्स को अंदर से बाहर निकल सके। उससे अगर कम वेलोसिटी कम स्पीड रहे तो कटिंग मटेरियल्स को बाहर नहीं निकल पाता है, यानी कि उसका एक मिनिमम स्टैंडर्ड वेलोसिटी और स्पीड रहना चाहिए। क्या एग्जांपल है? ऑगर ड्रिल, डायमंड ड्रिल, इसका डायमंड रोटरी Drilling का एग्जांपल है। Based on mounting, based on mounting drilling machines कितना कितना टाइप का है, जैसे हो गया hand held drilling apparatus, jack hammer, वो हैंड हाथ से ही चलता है आदमी, दो मैन पावर रहता है, क्रू रहता है मिनिमम दो तीन, तीन भी कभी कभी रहता है, तो वो लोग मैनुअली इसको हाथ हाथ में पकड़ के Drilling करता है। Wagon mounted typically 63 to 150 mm diameter holes करने के लिए wagon mounted drill machine use होता है। क्रॉलर माउंटेड, जो क्रॉलर चेन स्प्रॉकेट के ऊपर क्रॉलर चेन रहता है वो, और electrically operated, electrically power supply hydraulically operated होता है। आ, इस ये क्रॉलर माउंटेड Drilling मशीन्स एक सिंगल पास डेप्थ 7.5 से 15 मीटर तक कर सकता है। और ये जो ड्रिल होल करते हैं इसका डायमीटर 12 एम एम से बारह एम एम से एम एम होगा, बारह एम एम से टू थर्टी एम एम तक वेरी कर सकता है क्रॉल माउंटेड Drilling मशीन्स का। अब देखिए पावर सप्लाई, जो Drilling मशीन्स हम लोग यूज करते हैं ड्रिल ड्रिल operations के लिए, वो कौन सा पावर सप्लाई से ऑपरेटेड होता है। ज़्यादातर जो Drilling मशीन्स हम लोग यूज करते हैं वो इलेक्ट्रिकली पावर ऑपरेटेड है। Mostly four drilling machines are electrically operated, कुछ कुछ है न्यूमेटिक ऑपरेटेड जो हाईली नॉइज प्रोड्यूस करता है, लेकिन कॉस्ट बहुत कम है न्यूमेटिक ऑपरेटेड कोई भी Drilling मशीन्स का। हाइड्रोलिक ऑपरेटेड कौन सा है? Hydraulic operated drilling machines hydraulically operated होता है, लेकिन वो एक्चुअली उसका power supply electrical diesel controlled होता है, और बस कंट्रोलिंग जो मैकेनिज्म है इसका हाइड्रोलिक है, लेकिन पावर सप्लाई जो ऑपरेटेड होता है एक्चुअली वो है डीजल और इलेक्ट्रिकली, यानी कि डीजल और इलेक्ट्रिकल सप्लाई से वो चलता है, लेकिन उसका जो बाकी सारे पार्ट्स जो डिफरेंट रिग हो गया या उसका बूम हो गया, ये सब जो मूव करता है वो हाइड्रोलिकली ऑपरेटेड है। अब चलते हैं, देख लेते हैं फ्लशिंग फ्लूइड्स और उसका direction, drilling direction. Flushing fluids जो कटिंग के बाद जो डेब्रिस वो कटिंग मटेरियल्स जो आते हैं उसको कैसे निकाला जाता है ड्रिल होल से, नहीं तो वो ड्रिल होल को जंप कर देगा, जो कि मेरे जो ड्रोल ड्रिल होल किया हुआ है उसका अंदर एक्सप्लोसिव डालने का जगह नहीं मिलेगा और आ, उसको ठीक ठाक ठीक से blasting इफेक्ट नहीं दे पाएगा, यानी कि blasting एफिशिएंसी बहुत घट जाएगा। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमको कटिंग मटेरियल्स को ड्रिल होल से सही से क्लीनिंग करना पड़ेगा ड्रिल होल को। तो डिफरेंट फ्लशिंग फ्लूइड्स हम लोग यूज करते हैं, जैसे एयर ड्राई Drilling का केसेस में हम लोग क्या करते हैं, एयर का थ्रू उसको एयर का थ्रू उसको एयर का एयर प्रेशर से कटिंग मटेरियल्स को बाहर निकलते हैं और क्लीनिंग करते हैं। कभी कभी वाटर का थ्रू वेट Drilling जो करते हैं, वाटर प्रेशर से वाटर का वाटर प्रेशर इंजेक्ट करके हाई वाटर प्रेशर से कटिंग मटेरियल्स बाहर निकल जाते हैं। माड, कभी कभी माड इंजेक्ट करके क्या करते हैं, जो ड्राई Drilling भी नहीं है वेट Drilling भी नहीं है, दोनों का मिक्सअप है, एक मिक्सअप मेथड है जिसमें माड इंजेक्ट करके उसका through cutting materials mixing mix up होके निकलता है। अब देखिए डायरेक्शन ऑफ Drilling, Drilling तीनों डायरेक्शन में होता है, हॉरिजॉन्टल Drilling, वर्टिकल Drilling, कहीं कहीं अगर ज़रूरत है तो इंक्लाइन Drilling कर सकता है। जैसा रूप में हाइटनिंग एंड वाइडनिंग का केसेस में रूप में Drilling करना पड़ता है। वर्टिकल Drilling जैसा हो गया, वर्टिकल Drilling हो गया, और कभी कभी बॉटम जैसे ग्राउंड में Drilling करना है ओवरबर्डन रिमूवल के लिए, मिनरल्स के लिए, तो वो भी वर्टिकल Drilling है। हॉरिजॉन्टल Drilling कहाँ पे करना पड़ता है, अंडरग्राउंड माइंस के लिए कोई भी फेस, सॉलिड फेस मूवमेंट करने के लिए हम लोग वर्टि हॉरिजॉन्टल Drilling करते हैं। इंक्लाइन Drilling अंडरग्राउंड फेस हो या कोई बेंच ओपन कास्ट में बेंच Drilling operations हो तो उसमें भी इंक्लाइन Drilling करना पड़ता है।
अब देखिए सर्कुलेशन ऑफ फ्लशिंग फ्लूइड, जो फ्लशिंग फ्लूइड हम लोग यूज करते हैं उसका सर्कुलेशन कैसे होता है। एक है डायरेक्ट सर्कुलेशन। डायरेक्ट सर्कुलेशन कैसे करता है? जो circulation of the fluid is injected by the drilling rods and removes the cutting to the surface through the annuals between the walls of the drill hole and the rods. जो ड्रिल रॉड हम लोग यूज करते हैं, ड्रिल रॉड का आउटर साइड में, ड्रिल रॉड का अंदर ही एक गैप रहता है, जो गैप से कटिंग मटेरियल्स क्या करता है, कटिंग के बाद जो हम लोग वाटर इंजेक्ट करते हैं ड्राई Drilling के केसेस में, जो अगर वाटर इंजेक्ट करते हैं तो वाटर का थ्रू वो कटिंग मटेरियल्स उसका ड्रिल रॉड और आउटर एनुअल्स जो है उसका बीच बीच में जो गैप है गैप से कटिंग मटेरियल्स बाहर निकल जाते हैं। अब आते हैं रिवर्स सर्कुलेशन। रिवर्स सर्कुलेशन के केसेस में क्या होता है, कटिंग मटेरियल्स और डेब्रिजेस मटेरियल्स कटिंग होता है कि circulates downwards and carries the cutting materials upward inside the drilling rods. यानी कटिंग मटेरियल्स को ये अपवर्ड डायरेक्शन में निकल निकल लेता है और फ्लूइड फ्लूइड डाउनवर्ड्स डायरेक्शन में आता है। तो ये है रिवर्स रिवर्स डायरेक्शन। कुछ important factor important points. Rotary drilling uh, is fine for larger diameter holes in softer, uh, in softer, more friable rocks, but less effective in, uh, in hard rock or where small diameter holes are needed. यानी रोटरी रोटरी Drilling कहाँ पे यूज करेंगे, जहाँ पे लार्ज डायमीटर होल्स हमारा यूज, लार्ज डायमीटर होल्स का ज़रूरत है, सॉफ्ट फॉर्मेशन है, यानी स्ट्राटा और रॉक सॉफ्ट है, उस जब जगह में हम लोग रोटरी यूज करेंगे, हार्ड रॉक के लिए नहीं यूज करेंगे या स्मॉल डायमीटर के लिए नहीं यूज करेंगे। Top hammer drilling system produce satisfactory results for short hole diameter और hard homogeneous rock condition, but would likely experience effectively in deep holes and in soft ground which uh, larger diameters. Top hammer drilling हम लोग हार्ड हार्ड रॉक फॉर्मेशन के लिए यूज करेंगे और ये हार्ड रॉक फॉर्मेशन के लिए ज़्यादातर यूज करेंगे जो रोटरी रोटरी Drilling जहाँ पे फेल हो जाता है। और लार्ज डायमीटर का लिए भी ये बहुत यूजफुल है। कभी कभी सॉफ्ट सॉफ्ट ग्राउंड और सॉफ्ट ग्राउंड के लिए भी टॉप हैमर Drilling यूज किया जाता है। Down the hole system is most versatile and can be used for successfully in a wide range of ground conditions from soft through medium to very hard. Down the hole drilling operation सबके लिए यूजफुल होता है, सॉफ्ट मीडियम टू हार्ड कोई भी फॉर्मेशन हो इसके लिए कोई दिक्कत नहीं होता है। Small or large diameter holes with depth capability are all within the scope of down the hole system, which is recognized for providing clean, truly aligned boreholes at high drilling rates with minimal operating cost. Down the hole system इसीलिए बहुत Down the hole system clean clean aligned and highly drilling rates provide करता है, इसीलिए इसका मिनी जो ऑपरेटिंग कॉस्ट होता है वो भी बहुत कम है, इसीलिए down the hole drilling mechanism जो मैक्सिमम केसेस में यूज होता है। कोई भी सेक्टर हो या Mining operations के Drilling माइनिंग इंडस्ट्री जो है, माइनिंग इंडस्ट्री में Drilling operations के लिए down the hole drilling technique हम लोग यूज करता है। मशीन द्वारा कोई भी मशीन जो Drilling करता है वो ये टेक्निक यूज करता है। Thank you for watching this. अगर अच्छा लगे तो please subscribe the channel and next video फिर अपलोड करेंगे। Please subscribe.